नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए vairagi उपन्यास का नौवां अध्याय, लेखक शरतचंद्र चट्टोपाध्याय। इसके पहले के अध्याय तथा शरतचंद्र जी के उपन्यास और कहानियां आपको हमारी प्लेलिस्ट से मिल जाएंगी, लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। दूसरे दिन वृंदावन ने अपनी माँ के कहे अनुसार चरण को पास बुलाकर पूछा, क्यों बेटा अपनी माँ के पास जाओगे? चरण तो खुशी के मारे नाचने लगा। कहा, हाँ बाबूजी, बाबूजी जाऊंगा। वृंदावन ने मन ही मन एक ठेस महसूस की। बोले, मगर तुम्हें वहां बहुत दिनों तक रहना पड़ेगा, हमें छोड़कर रह तो सकोगे? चरण ने तुरंत सिर हिलाकर जवाब दिया, हाँ हाँ रह सकूंगा। दरअसल आजकल के कठिन नियमों के कारण, उस पर कड़ी नजर रखने के कारण इस लड़के की नन्ही सी जान तंग आ गई थी। बाहर वह खेलने कूदने नहीं जा सकता था और पाठशाला बंद होने के कारण संगी साथियों से भी मिल नहीं सकता था। करीब करीब दिन भर उसे घर में बंद रहना पड़ता था। चारों ओर एक तरह की आशंका छाई हुई थी। यद्यपि कोई बात ठीक ठीक नहीं समझता था, फिर भी मन ही मन तो बहुत घबरा रहा था। परंतु उधर माँ का आगाध स्नेह, स्वच्छंदता, नहाना खाना और खेल कूद किसी तरह की तो मनाही नहीं। हजार दोष हो जाने पर भी माँ के स्नेह से केवल थोड़ा उल्हाना देती है। कोई आंख नहीं दिखाता। तुरंत घर से बाहर निकलने के लिए वह छटपटाने लगा। वृंदावन ने कहा, अच्छा जाओ, और खुद टीन के एक छोटे से बक्से में पहनने के कुछ कपड़े और रुपए रखकर गाड़ी में रख दिए। उनकी आंखें भर आई। लड़के को मुंह चूमकर उसे उसकी माँ को के यहाँ भेजकर उस दुख के समय उन्होंने अपनी आप को काफी निश्चिंत पाया। साथ जाने वाले लड़के से नौकर पर कड़ी नजर रखने को कह दिया और रोज नहीं तो कम से कम दूसरे दिन आकर समाचार दे जाने के लिए कह दिया। वृंदावन ने मन ही मन कहा, भले ही इस लड़के को फिर ना देख सकूंगा, किंतु इस आफत में तो उसे यहाँ रख नहीं सकता। जब तक गाड़ी दिखाई देती रही, वृंदावन टकटकी बांधे देखते रहे। फिर आकर कुछ देर तक इधर उधर करने के बाद अचानक उन्हें उस दिन की बात याद आ गई। उन्हें डर हुआ कि कहीं कुसुम नाराज ना हो और फिर सोचने लगे, यह ठीक नहीं किया। उस हटी और क्रोधी का क्या ठिकाना, मेरे साथ ना जाने से कुछ उल्टा सीधा समझकर कहीं चढ़ जाए। कंधे पर झटपट एक चादर रखकर वे जल्दी जल्दी चलकर पास पहुंचकर गाड़ी पर अपने बेटे के साथ बैठ गए। बाहर से ही कुंजनाथ के घर की हालत देखकर वृंदावन को आश्चर्य हुआ। चारों ओर ढेर सारा कूड़ा करकट पड़ा था, जैसे बहुत दिनों से वहां कोई रहता ही ना हो। दरवाजा खुला था। लड़के के साथ अंदर जाकर भी वही हाल देखा। आहट पाकर कुसुम दादा कहती हुई बाहर निकल गई, किंतु इन लोगों को देखकर डहा और अभिमान से जल उठी और तुरंत ही अंदर चली गई। हमेशा की तरह चरण खुशी से दौड़ता हुआ गया और मां से लिपट गया। कुसुम ने उसे गोद में ले लिया और पांच एक मिनट के बाद माथे का आंचल संभाल कर चौखट के पास आ खड़ी हुई।
वृंदावन ने पूछा, कुंज दादा कहाँ हैं? पता नहीं कहीं घूमने गए हैं। वृंदावन ने कहा, लगता है जैसे इस मकान में कोई रहता ही नहीं। तुम लोग यहाँ नहीं थे क्या? नहीं। कहाँ थे? लगभग महीने भर बाद। कुसुम अपने भाई के सास के साथ पश्चिम की ओर तीर्थ यात्रा करने गई थी। कल ही शाम को वहां लौटी थी। किंतु यह सब ना कहकर उसने अवज्ञा से जवाब दिया, यहाँ वहां कई जगह तो थी। इसके पहले जब भी वृंदावन आते कुसुम बैठने के लिए आसन बिछा देती, किंतु आज वह नहीं दिया। यह देखकर वृंदावन ने खुद ही कहा, मैं खड़ा हूं तो बैठने के लिए जगह तो दो। कुसुम ने उसी तरह अवज्ञापूर्वक कहा, पता नहीं आसन आदि कहाँ पड़ा है। और यह कहकर खड़ी की खड़ी ही रही, एक कदम भी नहीं हिली। वृंदावन तैयार होकर ही आए थे। फिर इतनी अवज्ञा से उनके दिल पर काफी चोट पहुंची, परंतु उत्तेजित होकर उस दिन का झगड़ा कर देना उन्हें अच्छी तरह याद था। इसलिए थोड़ी देर चुप रहने के बाद उन्होंने अत्यंत नम्रता से कहा, मैं तुम्हें ज़्यादा तकलीफ नहीं दूंगा। क्यों आया हूँ यह बतला देता हूँ। हमारे गांव में बीमारी फैल गई है, इसलिए चरण को तुम्हारे पास छोड़ जाऊंगा। बहुत दिनों से यहाँ नहीं रहने के कारण कुसुम बीमारी का ठीक मतलब नहीं समझ सकी। उसने अत्यंत अभिमान से कहा, अच्छा तो दया करके आए हो, किंतु बीमारी कहाँ नहीं है और किस हिम्मत से दूसरे लड़के की जिम्मेदारी मैं अपने माथे पर लूं? वृंदावन ने शांत भाव से कहा, जिस हिम्मत से मैं लेता हूँ उसी हिम्मत से। इसके अतिरिक्त मेरा ख्याल है कि यह सबसे अधिक तुम्हें ही चाहता है। कुसुम कुछ कहना ही चाहती थी कि चरण ने उसका मुंह अपनी ओर फेर कर कहा, माँ बाबूजी कहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ रहूंगा, नहाने चलोगी ना? जवाब में कुसुम ने वृंदावन को ताना मारते हुए कहा, नहीं, मेरे साथ रहने की आवश्यकता नहीं, तुम्हारी नई माँ आए तो उन्हीं के साथ रहना। वृंदावन ने अत्यंत उदास हंसी से हंसकर कहा, यह खबर भी सुन चुकी हो? अच्छा बतलाए देता हूँ। माँ अकेले गृहस्थी नहीं संभाल पाती, इसी से यह बात एक बार उठी थी, किंतु उसी वक्त रुक भी गई। क्यों रुक गई? उसकी एक खास वजह है कि तो मतलब ही क्या उन बातों से। चलो बेटा चरण, हमें चले, हाँ देर हो रही है। चरण ने सिफारिश करते हुए कहा, बाबूजी कल आऊंगा। वृंदावन चुप रहे। बिना कुछ कहे कुसुम से ने चुपचाप चरण को गोद से उतार दिया। दो मिनट बाद अत्यंत गंभीर स्वर से पुकार कर वृंदावन ने कहा, अधिक देर मत करो बेटा, चलो। यह कहकर वे धीरे से चल पड़े। चरण बहुत लाडला था, फिर भी आज्ञा पालन करना उसने सीखा था। पहले चाह भरी आंखों से उसने माँ की ओर देखा, फिर क्षुब्ध होकर चुपचाप पिता के पीछे पीछे बाहर निकल आया। गाड़ीवान बैलों को पानी पिलाने चला गया था। बाप बेटे उसका इंतजार करते हुए बाहर खड़े थे। कुसुम सदर दरवाजे की ओट में जाकर खड़ी हो गई और अपने स्वामी का चेहरा देखकर चौंक गई। आंखें धंस गई, चेहरा पीला पड़ गया था। वह अपने आप को संभाल नहीं सके और आड़ में से ही चिल्लाकर बोली, अच्छा जरा सुनते जाओ। वृंदावन ने पास आकर कहा, क्या है इधर, क्या तुम बीमार थे? नहीं तो रोगी जैसे क्यों हो गए हो? कुछ नहीं कह सकता, शायद बहुत सोच फिक्र के कारण दुर्बल हो गया हूँ। सोच फिक्र? पति का पीला चेहरा देखकर उसका क्रोध कम हो गया था, परंतु आखिरी बात सुनकर फिर जल उठी। बोली, तुम्हें तो सोलह आने सुख है, सो, सोच फिक्र किस बात की, जरा मैं भी तो सुनूं। वृंदावन ने कोई जवाब नहीं दिया। गाड़ी तैयार हो गई। चरण उस पर चढ़ने लगा तो वृंदावन ने कहा, क्यों रे अपनी माँ को प्रणाम नहीं किया?
चरण गाड़ी पर से उतर आया और दरवाजे के बाहर ज़मीन पर माथा टेककर माँ को प्रणाम किया। कुसुम ने घबराकर जब उसे पकड़ना चाहा तो वह भाग गया। सब कुछ ना जानने पर भी इतना तो अवश्य समझ गया कि माँ ने आज मेरा आदर नहीं किया, रहने के लिए आया था और रखा भी नहीं। वृंदावन ने कुछ और नज़दीक आकर भारी गले से कहा, पता नहीं फिर कभी कह सकूँ या नहीं, इसलिए आज कह देता हूँ। आज तो गुस्से में तुमने चरण को नहीं रखा, किंतु अगर किसी दिन मैं न रहूँ तो अवश्य रखना। कुसुम ने घबरा कर कहा, मैं यह सब सुनना नहीं चाहती, तो भी सुन लो, इसे तुम्हें सौंपने के लिए ही आज आया था। मुझ पर विश्वास है क्या? वृंदावन की आँखें छलछला गई। बोले, मैं फिर वही बात सुना है कुसुम, तुमने बहुत कुछ सीखा है, किंतु स्त्रियों की सबसे बड़ी सीखने की जो बात है वह क्षमा है। तुमने क्षमा करना नहीं सीखा, परंतु मेरा विश्वास है कि तुम चरण की माँ हो। लड़के को सौंपने के लिए यदि माँ बाप का विश्वास न किया जाए तो किसका किया जाए? कुसुम इस बात का कोई जवाब नहीं दे सकी। घर पहुँचने के लिए बैल उतावले हो रहे थे। चरण ने आवाज़ दी, बाबूजी आओ ना। कुसुम कुछ कहना चाहती थी, किंतु उसके पहले ही वृंदावन ने कहा, अच्छा चलो, और गाड़ी पर जा बैठे। कुसुम बैठ गई। बड़े अभिमान से उसने अपनी स्वर्गवासिनी माँ के उद्देश्य से कहा, माँ होकर भी तुम मुझसे कितना बैर कर गई। सचमुच अगर मेरे अनजाने ही तुम मुझ पर कलंक लगा गई। सचमुच ही अगर अपने घृणित अभिमान के चरणों पर मेरी बलि चढ़ा गई तो मुझे स्पष्ट क्यों नहीं बता दिया? मेरे हृदय, मेरा हृदय जिसे अपने पति और पुत्र के रूप में पहचान गए हैं, उन्हें सारे संसार के सामने प्रमाणित करने का तिल मात्र भी स्थान तुम क्यों नहीं छोड़ गई? अगर ऐसा हुआ तो कौन मेरा परित्याग कर पाता? कौन बेहया पति अपने पत्नी को अनाथनी की तरह अपने आश्रय में आने का उपदेश देने का साहस कर पाता? और सचमुच ही अगर मैं विधवा हूँ तो इससे मुझे संदेह क्यों होता है? वैसी हालत में किसकी हिम्मत थी कि विधवा के रूप के लालच में विधवा का जिक्र करता? कुसुम उसी जगह उसी तरह बैठे बैठे बड़ी देर तक रोती रही। फिर आकाश की ओर देखते हुए हाथ जोड़कर बोली, भगवान मेरे लिए कुछ ना कुछ उपाय कर दो। अभिमान से सिर उठाकर या तो मुझे पति के घर जाने दो या बचपन के वे दिन लौटा दो जिससे मैं निश्चिंत होकर आराम की सांस ले सकूं।